नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने YouTube channel में। किसान भाइयों, हर बार की तरह आज फिर हाजिर हैं हम सोयाबीन msp पर एक नई अपडेट के साथ में। जी हाँ किसान भाइयों, क्या सरकार ने नए नियम लागू किए हैं, अब क्या रहने वाला है msp का रेट, कितनी तारीख से msp रेट पर खरीदी प्रारंभ होने वाली है सोयाबीन की, और इसके लिए हमें कौन-कौन से दस्तावेज़ की आवश्यकता पड़ने वाली है, तो सारी बातें आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं। तो किसान मित्रों, वीडियो को आखिरी तक अवश्य देखिएगा और जानकारी अगर जो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा, और अगर जो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपको मिलती रहे उसके लिए चैनल को भी सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। किसान साथियों, लगभग प्रदेश की सभी मंडियों में नई सोयाबीन की आवक के प्रारंभ हो चुकी हैं और हाल फिलहाल अगर जो हम भाव की बात करते हैं तो भाव अभी वर्तमान में 10 साल के न्यूनतम स्तर पर पहुंच चुके हैं। यानी कि प्रदेश की अलग-अलग मंडियों में अगर जो हम भाव की बात करते हैं तो एक अनुमानित बयालीस सौ से लगाकर सैंतालीस सौ तक के हमें यहाँ भाव देखने को मिल रहे हैं, जो कि काफ़ी कम है। यूँ समझ लो कि अभी तक के सबसे न्यूनतम स्तर पर सोयाबीन के बाजार भाव पहुँच चुके हैं। और इसी को लेकर हमारे किसान भाई में एक चिंता बनी हुई है, चिंतित हैं कि अगर जो इसी तरह सोयाबीन के बाज़ार भाव मिलेंगे तो हमें यूँ समझ लो कि सोयाबीन की फसल से सीधा-सीधा घाटा उठाना पड़ेगा। क्योंकि किसानों से जो हमने बात की, जो किसान भाइयों ने बताया कि प्रति वर्ष के हिसाब से इस साल जो सोयाबीन का उत्पादन आ रहा है वो बहुत ही कम आ रहा है, बहुत ही नुकसान वाली फसल साबित हो रही है। यूँ समझ लो कि इस साल जो उत्पादन आ रहा है वह एक कुंटल से लगाकर ढाई कुंटल प्रति बीघे के हिसाब से सोयाबीन का उत्पादन निकल रहा है, जो कि काफ़ी कम है। और इस अवस्था में अगर जो हमें सोयाबीन के बाज़ार भाव नहीं मिलते हैं तो हमारे लिए सोयाबीन की फसल घाटे की फसल साबित होने वाली है। और इसी को लेकर हमारे किसान भाइयों ने धरना प्रदर्शन किया था, जगह-जगह आंदोलन किए और सरकार को इस बात से अवगत कराया कि अगर जो सोयाबीन के दाम नहीं बढ़ते हैं तो सोयाबीन की फसल से सीधा सा हम किसान भाइयों को नुकसान उठाना पड़ेगा। तो सरकार ने msp रेट पर खरीदी का ऐलान किया, जो कि 25 सालों के बाद में सरकार सोयाबीन की msp रेट पर खरीदी करने जा रही है, जिसका पंजीयन किसान साथियों 25 सितंबर से प्रारंभ हो चुका है, जो कि 20 अक्टूबर तक चलेगा। आपने अगर जो पंजीयन नहीं करवाया है तो सबसे पहले अभी भी आपके पास में समय है, आप पंजीयन करवा लें। हमारे पास में किसान भाइयों एक विकल्प रहता है, आपको तोलना हो तो आप msp रेट पर सोयाबीन की बिक्री कीजिए, और अगर जो आपको नहीं करना है तो कोई बात नहीं, लेकिन पंजीयन अवश्य करवा लें, ताकि हमारे पास में एक विकल्प रहता है कि अगर जो बाज़ार में हमें सोयाबीन के दाम कम मिलते हैं तो हम msp रेट पर सोयाबीन की बिक्री कर सकें। ये हमारे पास में एक विकल्प रहता है। तो आपने अगर जो पंजीयन नहीं करवाया है तो अवश्य पंजीयन करवा लें।
जो कि सोयाबीन की msp रेट पर खरीदी 25 अक्टूबर से प्रारंभ होने वाली है, जो कि दो प्राइवेट कंपनियों के द्वारा सरकार msp रेट पर सोयाबीन की खरीदी प्रारंभ करेगी। ये पहली है नेफेड के द्वारा और दूसरी एनसीएल कंपनी। ये दो कंपनियां हैं जो कि मध्य प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, इन राज्यों में सोयाबीन की msp रेट पर खरीदी प्रारंभ करने वाली हैं। तो किसान भाइयों, कुछ नए नियम ये हैं कि सोयाबीन में ज़्यादा मात्रा में नमी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा मात्रा में मिट्टी नहीं होना चाहिए। अगर जो ज़्यादा मात्रा में मिट्टी है सोयाबीन के अंदर तो आप उनको ग्रेडिंग कर ले ताकि आप msp रेट पर उसको तोल सकें। तो ये नए नियम हैं और ये सोयाबीन msp को लेकर पूरी रिपोर्ट थी। आशा है कि वीडियो आपको अवश्य अच्छा लगा होगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नए विषय के साथ में। जय जवान, जय किसान।